नमस्कार, Bharat Express में आपका स्वागत है। मैं हूं Harishankar कुमार। अहमदाबाद के एक सराफा कारोबारी के साथ अजीबोगरीब ठगी हुई। ठग भी इतने शातिर थे कि असली सोने के बदले नकली नोट पकड़ा गए। उस नोट पर गांधी नहीं अनुपम खेर की तस्वीर छपी थी। जी हां, ठगी का क्या है ये पूरा मामला, इस वीडियो में हम आपको विस्तार से बताते हैं। पुलिस की गिरफ्त में दिख रहे ये हैं दीपक राजपूत, नरेंद्र जादव, कल्पेश मेहता। इन तीनों की शातिर करतूत को सुनकर पुलिस वालों का माथा भी चकरा गया। मामला अहमदाबाद का है, जहां इन आरोपियों ने असली सोना नकली नोटों से खरीदा। आरोप के मुताबिक इन शातिरों ने सोने के 20 बिस्किट एक करोड़ साठ लाख रुपए में खरीदे। बदले में रुपए भी दिए, लेकिन उस पर गांधी नहीं अनुपम खेर की तस्वीर लगी थी। आपको बता दें कि सराफा कारोबारी और ठगों के बीच सीजी रोड के अंगड़िया फर्म में सोना की डिलीवरी करनी थी। तय प्लानिंग के मुताबिक तीनों आरोपी अंगड़िया फर्म के पास नोट गिनने की मशीन और नोट लेकर खड़े थे।
पिछले महीने 24 तारीख को अहमदाबाद शहर सीजी रोड पे आई हुई लक्ष्मी ज्वेलर्स नाम की दुकान में ये जो अभियुक्त अभी पकड़े गए हैं, उन्होंने दो किलो सौ ग्राम सोना खरीदने के लिए सामने एक लाख, एक करोड़ तीस लाख रुपया देकर वो सोना लिया। जब पता चला कि नोट सारी नकली है और जब उनको पता चला कि इनमें से एक भी जो अभियुक्त है, जिन्होंने अपनी एक पेड़ी खुली थी, ऑफिस बनाई थी और ऑफिस टेम्पररी था, उसके बाद इसके तहत मतलब फरियादी ने अपना गुना रजिस्टर करवाया। जो चीटिंग में गया हुआ सोना जो था उसकी मतलब रकम बहुत बड़ी थी। इसको मतलब इसकी गंभीरता को देखते हुए क्राइम ब्रांच की टीमें तफ्तीश में जुड़ी थी और इस जांच के दौरान मिली जानकारी के हिसाब से आज तीन अभियुक्त को पकड़ा है और उनके पास से 1801 किलो 800 ग्राम सोना भी बरामद किया हुआ है।
सोने की डिलीवरी के समय आरोपियों ने व्यापारी के कर्मचारियों को रुपए का भुगतान किया, जिसमें एक करोड़ तीस लाख रुपए के नोट थे, जबकि ये नोट असली नहीं नकली थे। जब व्यापारी ने नोट को चेक किया तो वो नकली निकला। उस पर तस्वीर भी गांधी नहीं अनुपम खेर की लगी थी। इसके बाद सराफा कारोबारी ने नवरंगपुरा पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई।
क्राइम ब्रांच ने करीब 20 दिन में केस की गुत्थी सुलझाते हुए इन तीन शातिर आरोपियों को गिरफ्तार किया है। पुलिस को जांच में पता चला कि फिल्म की शूटिंग के नाम पर करोड़ों रुपए की नकली नोट अनुपम खेर के चेहरे वाली छपाई और सराफा कारोबारी को चूना लगाकर ये तीनों आरोपी फरार हो गए थे। हालांकि पुलिस ने मामले की गुत्थी सुलझाते हुए 20 में से 18 सोने के बिस्किट तो बरामद कर लिए हैं। आपको हमारा ये वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक कीजिए और हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। नमस्कार।